Namaskar dosto, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको pyorrhea की जानकारी दूंगा और इसके काजेज, सिम्टम और सबसे लास्ट में इसकी बेस्ट homeopathic medicine भी बताऊंगा। दोस्तों, आप सबसे यह गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं इसी तरह से homeopathic medicine related, disease related आप लोगों के लिए वीडियो लाता रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं pyorrhea kya hota hai. Pyorrhea आप सभी को पता है, फिर भी मैं बता दूं। दरअसल यह मुंह के स्वास्थ्य से जुड़ी ऐसी बीमारी होती है जो मसूड़ों और दांतों को नुकसान पहुंचाने लगती है। दोस्तों, pyorrhea को मसूड़ों की बीमारी के नाम से जाना जाता है। यह रोग दांतों को सहारा देने वाली टिश्यू को प्रभावित करता है। अगर इस रोग का इलाज न किया जाए तो pyorrhea रोग बहुत ही गंभीर हो सकता है, जिसमें मसूड़ों की पकड़ दांत से कमज़ोर हो सकती है और दांत टूटकर गिर भी सकते हैं। दोस्तों, अब चलते हैं pyorrhea के कारण की तरफ। कौन-कौन से कारण होते हैं pyorrhea के? वैसे तो pyorrhea के मुख्य कारण बैक्टीरिया होते हैं। ये बैक्टीरिया प्लाक बनाते हैं, जिन्हें साफ न करने पर ये टार्टर बन सकते हैं। टार्टर यानी दांतों में कैल्सिफिकेशन, यानी दांतों में कैल्शियम का जमा होना टार्टर कहलाता है। दोस्तों, इसके अलावा इसके अन्य भी कारण होते हैं। दोस्तों, जैसे जेनेटिक कारण के कारण आपको pyorrhea हो सकती है, स्मोकिंग करने के कारण pyorrhea हो सकती है, डायबिटीज़ के कारण आपको pyorrhea हो सकती है, दांतों का अच्छे से सफाई न करने के कारण आपको pyorrhea हो सकती है। दोस्तों, ये थे इसके कुछ कारण। अब चलते हैं इसके साइन एंड सिम्टम, मतलब लक्षण की तरफ। कौन-कौन से लक्षण होते हैं pyorrhea के? दोस्तों, pyorrhea होने पर मुंह से बदबू आती है जो लगातार बनी रहती है। मसूड़े लाल रंग के दिखाई देने लगते हैं, लाल रंग में या सूजे हुए मसूड़े हो जाते हैं। मसूड़ों से खून आता है, मसूड़े अधिक मुलायम हो जाते हैं, दांत ढीले हो जाते हैं, दांतों में सेंसिटिविटी महसूस होती है, मसूड़े दांत से नीचे की तरफ खसकने लगते हैं और दांत लंबे दिखने लगते हैं। दोस्तों, ये थे इसके लक्षण। अब चलते हैं इसके बेस्ट homeopathic मेडिसिन की तरफ। कौन-कौन सी homeopathic मेडिसिन pyorrhea को ठीक करने के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो दोस्तों, सबसे पहली और सबसे इफ़ेक्टिव मेडिसिन है कैलेंडुला थर्टी। कैलेंडुला थर्टी की पिक्चर आपको साइड में दिखी गई है। दोस्तों, pyorrhea को पूरी तरह से ठीक करने के लिए कैलेंडुला थर्टी दो बूंद दिन में तीन बार डायरेक्टली टंग में लीजिएगा। जब तक आपकी प्रॉब्लम ठीक ना हो जाए तब तक इसे कंटिन्यू लेते रहें। मतलब सभी जो आगे दवा बताऊंगा उसको भी कंटिन्यू साथ में लेंगे। दोस्तों, अगली मेडिसिन है क्रियोजोट थर्टी। क्रियोजोट थर्टी की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है। इसे क्रियोजोटम भी कहते हैं दोस्तों, दोनों नाम से आती है। अगर आपके दांत एकदम से काले पड़ जाएं, मसूड़ों से ब्लड के साथ पस भी निकलता हो, ये सब लक्षण मिले तो क्रियोजोट थर्टी बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो क्रियोजोट थर्टी दो बूंद सुबह एक बार लेना है, दो बूंद दोपहर में एक बार लेना है, दो बूंद शाम को एक बार लेना है, यानी दिन में तीन बार दो दो बूंद लेना है। दोस्तों, नंबर तीसरी मेडिसिन है स्टेफाइसगिरिया थर्टी। स्टेफाइसगिरिया थर्टी की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है। अगर आपके दांत मुलायम हो जाएं, दांतों की जड़ों से ब्लड निकलता हो, दांत काले पड़ जाएं, बार बार थूकने पर भी मुंह लार से भर जाता हो, तो स्टेफाइसगिरिया थर्टी बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो स्टेफाइसगिरिया थर्टी दो बूंद दिन में तीन बार डायरेक्टली टंग में लीजिएगा। दोस्तों, नंबर चौथी मेडिसिन है gunpowder trituration tablet three X. दोस्तों, gunpowder trituration tablet three X की पिक्चर आपको साइड में दिखी रही है। अगर आपके मसूड़ों से पस निकलता हो तो gunpowder trituration tablet three X बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो Gunpowder थ्री एक्स चार गोली सुबह एक बार चूसना है, चार गोली दोपहर में एक बार चूसना है, चार गोली शाम को एक बार चूसना है। दोस्तों, सबसे लास्ट और आखिरी मेडिसिन है Wheezal Hekla Lava tooth powder. Wheezal Hekla Lava tooth powder की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है।
दोस्तों, ये टूथ पाउडर दांतों की सभी प्रॉब्लम के लिए बहुत ही यूजफुल है। इसके इस्तेमाल करने से दांतों में जो टार्टर हुआ है, दांतों में जो कैल्सिफिकेशन हुआ है, उसे यह निकालती है, दांतों को सफ़ेद करती है, pyorrhea को ख़त्म करती है, ब्लीडिंग प्रॉब्लम को ठीक करती है। दोस्तों, इसे इस्तेमाल करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। दोस्तों, इस पाउडर को हाथों में एक चुटकी लेकर हाथों में रखकर उसके बाद दांतों को चारों तरफ से उंगली से मसाज करना है। दोस्तों, ये पाउडर आप चाहें तो टूथ पाउडर के रूप में डेली ले सकते हैं। इससे लेने से आपके दांतों में जो टार्टर है, जो कैल्सिफिकेशन हुआ है, उसे ये ठीक करती है, दांतों को सफ़ेद करती है। दोस्तों, जो मैं पीने वाला दवा बताया हूँ, उसे दवा में 10 से 15 मिनट का अंतर ज़रूर दीजिएगा। पीने वाले दवा में 10 से 15 मिनट का अंतर ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं इसी तरह से homeopathic medicine related, disease related आप लोगों के लिए वीडियो लाता रहता हूँ। और कमेंट करके बताइएगा दोस्तों, जानकारी कैसा लगा।